नमस्कार साथियों, स्वागत है अपने YouTube channel study help Hindi में। देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न क्या दिया है कि एक भिन्न का अंश 200% और हर को 300% बढ़ा दिया जाए। यहाँ पर हर रहेगा, हर को 300% बढ़ा दिया जाए तो परिणामी भिन्न 6/11 हो जाती है। मूल भिन्न क्या थी? इसको दो मेथड से हम लोग कर सकते हैं। पहला तो एक्स और वाई मान करके मानेंगे पहले कि माना वह भिन्न एक्स बटा वाई थी। यहाँ लिखेंगे कि माना भिन्न क्या थी, एक्स बटा के वाई, और इसमें कहा है कि उसके अंश को 200% बढ़ा दिया गया। तो x खुद ऑलरेडी 100% अपने में रहता है, कोई भी संख्या अपने आप में 100% होती है, उसमें 200% को बढ़ाना है। तो x का 200% कितना हो जाएगा, x का 200% प्रतिशत हटाएंगे तो 100 लिखेंगे यहाँ पर, शून्य से शून्य कट जाएगा तो 2x, मतलब कि x का 200% 2x, जो कि अंश में 2x को बढ़ाना है, क्योंकि कहा है ना यहाँ पर कि एक भिन्न के अंश को 200% तक बढ़ा दिया गया, तो अब उसका नया वाला अंश क्या हो जाएगा, x plus 2x, मतलब कि 3x हो जाएगा। वैसे ही हर को 300% बढ़ा दिया गया है, तो y का 300% क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर निकालेंगे तो y का 300% 3y हो जाएगा, और हर को भी 300% बढ़ा दिया गया है, तो नई भिन्न क्या हो जाएगी यहाँ पर बढ़ाने के बाद x plus 2x बटा के y plus 2, यहाँ पर 3y, क्योंकि पहले x थी, अब इसमें 200% बढ़ा दिया गया तो 200 हो गया, 2x हो गया, पहले y था इसमें 300% बढ़ा दिया गया तो 3y हो गया। और यहाँ पर परिणामी भिन्न किसके बराबर हुआ है, 6/11 के बराबर हो गया है। इसको हम लोग हल कर लेंगे यहाँ पर, तो 2 और 1 3x यहाँ पर होगा और नीचे 4y बराबर 6/11। इसको हल कर लेंगे तो 3 दूना के 6, यहाँ से x और y का मान निकालना है क्योंकि हमने भिन्न x और y माना था, तो यहाँ से x और y का मान जब निकालेंगे यहाँ से तो 4 ऊपर जा कर के गुणा हो जाएगा, तो 4 दूना के 8, 8/11, तो वह मूल भिन्न क्या थी, 8/11। यही इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। दूसरे मेथड से हम लोग जल्दी से कैसे कर सकते हैं, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी संख्या जो होती है वह अपने आप में खुद में 100% होती है, या तो एक होती है, एक माना जाता है, एक अपने आप में पूर्ण होता है, या फिर 100% होती है। तो यहाँ पर कहा गया है कि अंश को 200% और हर को 300% बढ़ा दिया गया। तो हम जानते हैं कि 200% क्या होता है, 200 अगर प्रतिशत को भिन्न में बदलेंगे हम यहाँ पर अनुपात में, तो 2 बटा के 1। एक क्या होता है, एक नीचे जो मूल होता है, मूल चीज़ होती है एक, और ऊपर वाले में जो अंश होता है या तो उसको बढ़ाया जाता है या फिर घटाया जाता है। तो यदि हम इसको अंश मानते हैं, क्योंकि 200% अंश को बढ़ाया गया है, तो जो नीचे वाला हिस्सा यह मूल चीज़ है, तो इसको यदि हम अंश मानते हैं कि माना पहले अंश क्या था, एक था, और उसमें 200% की बढ़त हुई, मतलब कि 2 बढ़ गया, तो अब कितना हो गया यहाँ पर 3। उसी प्रकार से यहाँ पर 300%, तो 300% क्या हो जाएगा, 300 बटा के 100, इसको भी हम लोग लिख लेंगे 3 बटा के 1। अब यहाँ पर क्योंकि हर में वृद्धि किया है तो इसको हम लोग मूल हर मानेंगे, और वृद्धि कितना हुआ है 300%, 300% मतलब कि 3 की वृद्धि हुई है। पहले हर एक था, अब उसमें वृद्धि कितनी हुई है 3 की, तो कितना हो गया यह 4 हो गया, 3 1 से 3 बढ़ गया तो 4 हो गया, यह 3 अनुपात हो गया और यह 4 अनुपात हो गया। इसको हम लोग x और y मान सकते हैं, इसको 3x मान लेते हैं और इसको 4y मान लेते हैं। और यही जो है कि 3x बटा के 4y का जो अनुपात है वह किसके बराबर है, 6 बटा के 11 के बराबर है। यहाँ से भी आप x और y का मान निकाल सकते हैं। तो 3 से काट देंगे इसको दो बार में, और 4 दूना के 8, 8 बटा के 11, यहाँ से भी इसका आंसर आ जाएगा। इससे आसानी होती है, जो अनुपात वाला होता है, अनुपात से निकालने पर बहुत जल्दी से निकल जाता है, ट्रिक के माध्यम से यह होता है।